Hello everyone, welcome you all at Lucas and Unlimited Studies तो कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर practice for the chapter inverse trigonometric function तो आईए कुछ बहुत ही बहतरीन और exam में आए हुए questions आजम यहाँ पर देखने वाले हैं तो सबसे पहले questions से start करने वाले हैं पहला question आपके सामने दिया गया है कि अगर आपके पास कोई function है 10 inverse x and greater than cot inverse x 10 inverse x जो है बड़ा है cot inverse x से तो आपको बताना है कि x की किस value के लिए is true for मतलब x के किस मान के लिए सत है पहला आपको दिया गया है x equal to 1 दूसरा x is greater than 1 तीसरा option आपको दिया गया x is less than 1 and d is all values of x तो इसको करने के कई method है देखी सबसे पहले आप जो है आप x की value ले करके x की value ले करके आप देख लीजे कि जैसे कि आप मान लीजे कि 10 inverse x जो है आप यहाँ पर x की जगया pi by 3 रख करके देख लें ओके तो क्योंकि pi by 4 पर दो दोनों बराबर होते हैं अगर आप say x equal to pi by 3 पर रख करके देखते हैं x equal to pi by 3 पर ओके तो 10 inverse pi by 3 के लिए यहाँ पर कितना हो जाता है देखी मैं 10 inverse देखे अगर मैं root 3 रख करके देखता हूँ okay sorry pi by 3 में बोल गया मैं तो इसको मेरे को root 3 बोलना था okay x equal to root 3 आप रख करके देख लेजे तो 10 inverse root 3 जो होता है okay and is greater than 10 inverse x की value root 3 पर कितनी आती आपको याद है pi by 3 okay 10 inverse root 3 की value आपको कितनी आती है pi by 3 आती है is greater than con inverse x cot inverse x cot inverse x तो यहाँ भी x कितना है root 3 है तो देखे आपको कह रहा है कि x की value क्या होनी चाहिए ठेके ना x की value आपको क्या होनी चाहिए यह बोला जा रहा है कि x की value के लिए जो होता है यहाँ पर जो होगा आपके पास में 10 inverse x cot inverse x से बढ़ा होगा तो यहाँ पर देखे यह कितना आरा pi by 3 आ रही है and यह क्या है pi by 6 आ रही है जो कि क्या है true है अब यहाँ पर देखे जो root 3 है this is equal to 1.732 मतलब वो क्या है एक से जादा है यहाँ पर जो आपके पास में y होता है वो क्या होता है minus infinity से लेके plus infinity तक लाई करता है और दूसरा जो आपके पास में cot inverse x जो हुआ करता है cot inverse में x में क्या हुआ करता है x is belongs to 0 to pi और यह भी कितना होता है यह होता है minus infinity to infinity तो जीरो टू पाई हुआ करता है और यह माइनस इंफिनिटी से लेके इंफिनिटी हुआ करता है तो हम दोनों के ग्राफ एक साथ बना रहे हैं उससे आपको रियलाइज हो जाएगा कि अगर 10 inverse x greater than quarter inverse x से तो कब होगा देखिए यहाँ पर आपके पास क्या डाउट ट्रॉ कर दीजिए इधर पे आप जो है थोड़ा सा हमको नीचे ग्राफ बनाना चाहिए जिससे की जगह काफी बज़ा है हमाँ पस यह थोड़ा सा ऐसा बनाऊँगा तो मैं यह लेता हूँ लाई के मर्जिन्स हो गए ओके और नीचे भी इसी तरीके से यह क्या हो जागा यह हो जागा माइनस पावाइटू बस इतना ही जाना है बीच में क्या हमको जीरो है तो आप देखिए यहाँ पर 10 inverse x में x की वैल्यू माइनस पावाइटू से लेकि प्लस पावाइटू तो थोड़ा सा समझे इसको यह देखिए यह आपके पास में यह डाइग्राम आपके पास में जा रहा है ओके माइनस पावाइटू से लेकिए प्लस पावाइटू यह किसका है यह जो ग्राब बनाया है यह आपके पास में बन चुका है 10 inverse x का ओके यह आपके पास में क्या looking your money exactly OK X two-parभाड अब देखेए ऊपर वाला जोगर आपका एक्स जैल की पाई के बीच में लाई करता है और तो अगर आप पाई देते हैं तो क्या रहेगा माइनस इंफिनिटी और अगर आप यहाँ पे जीरो लिया देते हैं इसको तो 0 पर कितना चला जाएगा आपके पास में प्लस इंफिनिटी चला जाएगा तो ग्राफ को इस तरीके से आएगा इसका यहां से चलते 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 देखिए पाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ ये देखिए इस तरीके से ये graph आएगा इसके बाद ये हो गया graph ओके तो ये समझीए कि cot inverse 0 तो cot की value 0 कहाँ पर मिल गई है आपको pi by 2 पर मिल गई है तो cot की value 0 pi by 2 हो गई इसके बाद जो है graph जो है इस तरीके से आएगा ये और यहाँ ये जाके parallel हो रहा है तो ये graph हो रहा है आपका किसका ये जो graph बन रहा है ये graph बन गया हमाँ पास कित्या ये graph बन चुका है y is equal to cot inverse x का graph cot inverse x का graph बन चुका है अब आप देखिए कि यहाँ पर ये जो दोनों कट कर रहे है ये actually ये pi by 4 है यहाँ पर रहाएगा pi by 4 यहाँ पर ये pi by 4 है और pi by 4 के उपर देखिए कौन है है ना यहाँ पर आपके पास pi by 4 है और इसके corresponding क्या मिल रहा है आपको यहाँ पर 1 मिल रहा है ओके तो आप से पूँच रहा है कि अगर आपके पास में इसकी value 1 से बढ़ी है, तो 10 inverse देखिए, यहाँ पर 10 inverse x कह रहा है कि if 10 inverse x is greater than cot inverse x, अगर 10 inverse x जो है, अगर वो cot inverse x से ज्यादा है, 10 inverse x जो है, cot inverse x से ज्यादा है, I think यहाँ पर मैंने तोड़ी सी mistake कर दिया, मैंने domain और range को उल्टा उल्टा लिख दिया, इस वज़े से बहुत ज्यादा confusion create हो गया होगा अब लोग को, इसको सही कर लिजे, यह minus infinity से लेके plus infinity है, और यह x से ही है, और यह जो रहेगा यह y रहेगा है ना, और यहाँ पर क्या है यह, x belongs to, यह बन चुका अपने पास में कितना minus infinity से लेके plus infinity, और यह हो चुका हमारा कितना minus pi by 2 से लेकर के plus pi by 2, और यह हो चुका हमारा पास 0 से लेके pi, तो यह थोड़ी सी गलती हो गई थी, इसकी वज़े से यह यहाँ पर गलत हो गया, चलि इसका domain हुआ करता है, और इसका जो आपके पास output जाता है, y में, वो कितना जाता है आपके पास में, y में आपके पास output जाता है, minus pi by 2 से लेके plus pi by 2 open interval, और दूसरा function आपके पास है, cot inverse x, ओके, यह कितना होता है, यह भी minus infinity से plus infinity जाता है, और minus infinity किस पर होता है, यह minus infinity जो तो इसमें क्या होता है, 0 to pi, yes, तो यह जो हुआ करता है, 0 to pi, इसकी principle branch हुआ करती है, चलिए अब इसको मैं बना देता हूँ, इसको अपन ड्रॉ करते है, y equal to quad inverse x और 10 inverse x को, तो यह मैंने एक axis ले लिया, x axis, y axis, यह देखे, तो यह हमाय पास क्या है, यह मेरे पास x है, और यह मेरे पास y है, ठीक है न, यह x ले लिया है, और y ले लिया है, x देखे, आपका कहां जा रहा है, यह है minus infinity, और इधर आपके पास कितना जाएगा, plus infinity, और y में एक margin आप ले ले पास कितने का, पाई का, ओके तो आपने देखा था, ऊपर, कि जो 10 inverse x होता है, minus infinity, plus infinity, minus pi by 2 से plus pi by 2 output देथा है, तो 10 inverse के जितने भी output होंगे, वो minus pi by 2 से लेके plus pi by 2 के बीच में होगे, तो इसके लिए graph देखेंगे, तो देखे, 10, 0 की value, 10 inverse 0 equal to 0 आती है, और ये इसका graph जाएगा, ये देखे, तो x equal to अगर आप infinity देएगे, तो y equal to pi by 2, अब ये clear graph बना है, पिछली बार ये गलत बन गया था, थोड़ा सा, जिसे की confusion create हो रहा था, इसको हमने दुबारा बना दिया, अब देखे, अगर मैं बूलूँ की cot की value, cot inverse minus infinity, ओके cot inverse minus infinity, तो cot की value minus infinity कहाँ पे हुआ करती, cot की value minus infinity होथी, pi पे, तो ये graph जो है, यहाँ से pi से शुरू होगा, और फिर cot की value 0 कहाँ पे होती, तो cot की value चलना सुरू हुई, and then cot की value जो है, इस तरीके से, flow थोड़ा गरपड हो गया, yes, यह देखे, यह cot की value, pi से सुरू हो कर यह इधर चल गई, then इसके बाद जो है, cot की value इधर जाके, अगर आप देखेंगे, yes, so cot inverse 0, okay, x की value देखे, यहाँ पे, x, अगर आप cot inverse यहाँ पे देखे, अगर आप यहाँ पे value 0 डालेंगे, okay, तो cot inverse infinity, तो cot inverse 0 पे तो आपको pi by 2 मिल चुका है न, cot inverse 0 is equals to हो गया, कितना, pi by 2, और then आपके पास में यह देखे, plus infinity जा रहा है, तो cot inverse plus infinity आपके पास कित्ते पे मिलेगा, 0 पे मिलेगा, yes, यहाँ पे देखे, यह जो value है, आपके पास में यह cut कर रहे है, pi by 4, यहाँ पे जो value आपको मिल रही है, यहाँ पे x के corresponding यह value travel हो रही है, अब देखे, यहाँ पर यह जो value है, यह आपके पास में कितनी है, 1 है, तो यह point आपके पास 1 है, अब आप देखे, आप से क्या कहा गया है, कि 10 inverse x जो है, वो greater than cot inverse x कब है, तो देखे, 1 के उपर जो है, आपके पास में, 1 के उपर में जितने भी 10 inverse x की values आएंगे, वो cot inverse x की values से जादा होंगे, तो correct answer आएगा, कि 10 inverse x जो greater हो रहा है, वो cot inverse x से हो रहा है, कब, when x is greater than 1, मतलब x से 1 की बड़ी values के लिए, जितने भी है, 10 inverse x का graph देखो, ऊपर की हो रहा है, मतलब इसके सारे जो outputs मिलेंगे, वो बड़े हो जाएंगे, किस से cot inverse x से, ओके तो यह बहुत ही प्यारा सा question, so this is done, यहाँ पर थोड़ा सा गलती हो गई थी, इसको आप ignore कर दीजेगा, यह जो मैंने पहले graph बनाया था, यहाँ पर मैंने गलती क्या कर दी थी, x की जगे y और y की जगे x ले लिया था, इसको थोड़ा सा प्लीज आप ignore कीजेगा, अप नए graph को यह जो graph है, इसके साथ आप इसको follow कीजिए, done, ओके देखे अगला question की दरब चलते हैं, अगला question note कीजिए, अगला question दिया गया है कि आपको value find करनी है, 10 of, आपके सामने bracket दिया गया है, 10 of, excuse me please, तो यह देखे आपके पास जो question मैं दे रहा था, 10 of, question है, sine inverse, 1 by 5, okay, and दूसरा जो दिया गया है, वो आपको दिया गया है, cos inverse, minus का, cos inverse, minus 4 by 5, okay, आपको इसकी value निकालने की, इसकी value क्या होगी, आपको इसकी value पूछी गई की, इस expression की आपको value क्या करनी है, ठीक न, तो देखे इसको आप कैसे करेंगे, तो सबसे पहले यह आपके पास 10 है, 10 की complete यह bracket में है, एक चीज और, हाँ, यह complete इसके bracket में है, तो 10 यह complete तो आपको पता है, कि इसको पहले 10 की फार में तोड़ना पड़ेगा, तो 10 inverse कितना हो जागा, यह perpendicular upon hypotenuse है, तो यह 3 है, sorry, हाँ, यह 3 by 5 है, तो कितना हो जागा, base कितना बनेगा, अपने पास में, यह 4 बनेगा, तो perpendicular upon base तो यह कितना हो जागा, 10 3 by 4, directly कर लिए अपन ल यह जो rule लगता है, वो कितना होता, cos inverse minus theta that is equal to pi minus cos inverse, okay, pi minus cos inverse theta that is equal to 4 by 5, अब इसको हम और ज्यादा solve कर सकते हैं, इसको हम 10 में convert कर सकते हैं, तो यह हो जाएगा, 10 तो बाहर बैठे ही हुआ है, and then इसके बाद 10 inverse 3 by 4, minus, है न, यह कितना हो जाएगा, pi minus, यह इसको मैं break कर दो, त pi minus 10 inverse 4 by 5, जो हो जाएगा, वो फिर से बन जाएगा, क्या 3 by 4, यह बन गया, अब यही मैं इसको break करता हूँ, तो 10 of, कितना हो जाएगा, यह बन जाएगा, मेरे पास, 10 inverse 3 by 4 है, और यह मेरे पास कितना है, pi minus था न, तो, कितना हो जाएगा, minus minus plus हो जाएगा, तो यह मेरे पास हो जाएगा, कितना, minus का pi plus, minus का pi plus, 2 10 inverse, 2 10 inverse, 3 by 4, यह हो गया, done, अब हम जानते हैं कि हम यहाँ से, अगर minus sign common ले ले, because 10 minus theta is equal to minus 10 theta, तो यह बन जाएगा, minus of 10, और यह बन जाएगा, pi minus 2, 10 inverse 3 by 4, and actually 10 pi minus theta is equal to कितना होता है, minus 10 theta, तो यह minus cancel हो जाएगा, यह बन जाएगा, minus 10 theta, तो 10, और यह बन जाएगा, 2 only 10 inverse 3 by 4, अब मैं 10 के double angle को मैं यहाँ पर solve करता हूँ, क्योंकि एक formula होता है, 2 10 inverse x equal to 10 inverse 2x upon 1 plus x square, तो यहाँ पर 10 है, अंदर 10 inverse है, अब इसके double angle को मैं single angle में लिखता हूँ, क्या होता है, 10 inverse 2x, तो 2 into 3 by 4 upon 1 minus x square, तो 1 minus कितना हो जाएगा, 9 by 16, ठीक है, तो 10 से 10 inverse cancel हो गया, 2 into 3 by 4, that is equal to 6 by 4, and 6 minus 9, that is equal to 7 by 16, तो 7 by 16 को मैं पलट के लिखूँगा, तो 16 उपर और 7 नीचे, 4 से 4 बर cancel हो गया, तो answer कितना हो गया, 24 by 7 is the correct answer, तो इस तरीके से इन questions को solve किया जाता है, ओके, चली next question लिखते हैं, अगला question देखें क्या, find करने को कहा गया है, कि आपको if 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z equals to pi, 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z equals to आपको कितना दिया गया है, pi दिया गया है, तो आप से पूछा गया है, कि x plus y plus z equals to क्या होगा, then what is the value of x plus y plus z equals to, तो देखें 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z का formula simple होता है, 10 inverse कितना होता है, x plus y plus z minus xyz upon 1 plus, oh sorry, 1 minus xy minus yz minus xz, यह formula आप याद का लिजिए 10 inverse x plus y plus 10 inverse z का formula, तब x plus y plus z minus xyz whole divided by 1 minus xy minus yz minus xz, okay, equals to कितना होगा, pi, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखें, यहाँ से आपके पास में, at x plus y plus z minus xyz whole divided by 1 minus xy minus yz minus z x equals to, यह 10 inverse इदर चला जाएगा, तो 10 pi equals to 0 हो जाएगा, so x plus y plus z equals to कितना हो जाएगा, x into y into z, तो correct answer इसका कितना होगा, x into y into z, तो simple question यह भी competitive exams में पूछा जा चुका है, done, देखें, ऐसे question को करनी की, कोई short trick भी आप use कर सकते हैं, जैसे कि अपने पास में question दिया था, 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z, okay, 10 inverse x plus 10 inverse z plus equal to कितना दिया पाई, तो आप मान लिजे कि x, यह भी pi by 3 है, ओके यह भी आपके पास pi by 3 है, और यह भी आपके पास कितना है, pi by 3 है, तो simultaneously x equal to y equal to z, आपके पास कितना आजाएगा, रूट 3, और इस position पे आप से पूछा गया है, कि आपके पास जो value है, किस चीज की value पूछी गई, आप से x plus y plus z की value पूछी गई है, तो यहाँ पर x plus y plus z की value आपके पास कितनी निकल रही देखें, आपको यह पूछा गया है, कि x plus y plus z की value क्या होगी, तो यहाँ पर x आपका कितना निकलेगा, root 3 plus root 3 plus root 3 equals to कितना हो गया, 3 root 3 हो गया, अब options में आपके पास जो options दिये गया है, इस question कि मैं वो लिख देता हूँ यहाँ पर, ज़रूरी है, यहाँ पर options आपको दिया गया है, a दिया गया है, x into y into z, b आपको दिया गया है, 1, ओके और जो भी बाकी, c आपको दिया गया है, 0, and d आपको दिया गया है, 2xyz, तो अब मैं पहले option में put करता हूँ, x, y, z की value, x आपके पास देखे कितना है, x आपके पास root 3 है, तो यदि मैं option number a से check करता हूँ, तो root 3 multiply by root 3, multiply by root 3, there is equal to 3 root 3, और 3 root 3 क्या रहा था हमारा x plus y plus j, तो correct answer कितना होगा इसका, x, y, z होगा यह answer, तो इस तरीके से short trick से भी आप इस question को कर सकते हो, done,